हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मोहित और स्वागत है आपका essentials of medical science में। हमने पिछली वीडियोस में बात की है breast वाले टॉपिक पे, जिसमें हमने ज़्यादातर टॉपिक्स जो हैं वो कवर कर लिए थे breast के। इस वीडियो में हम बात करेंगे डेवलपमेंट ऑफ द breast की, कि breast की डेवलपमेंट कैसे हुई है। तो इसके लिए हम इसको पॉइंट वाइज पढ़ेंगे, ठीक है। यही आपको एग्जाम में लिख के आना, ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है development of breast, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है, पर अगर एग्जाम में पूछ ले तो इतना ही लिख के आना जितना मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहली बात, breast जो है वो डेवलप करती है एक एक्टोडर्मल थिकनिंग से। किससे? एक्टोडर्मल थिकनिंग से ये डेवलप करती है, जिस थिकनिंग को क्या बोलते हैं, मैमरी रिज बोलते हैं, या उसी को milk line भी बोल देते हैं, या फिर उसी को लाइन ऑफ स्कल्ट्स भी बोल देते हैं। देखो होता क्या है ना, इस तरह से समझना इस चीज को, एक सेकेंड, हाँ ये इस तरह समझो, ये है, ठीक है, ये बॉडी है मान लो, यहाँ पे प्रेजेंट होता है breast, ठीक है, यहाँ पे प्रेजेंट होता है इस तरह से। तो होता क्या है कि एक लाइन होती है, जब हमारे, अ, मतलब जो इंट्रायूट्राइन लाइफ होती है, इंट्रायूट्राइन जो लाइफ है हमारी, उसमें क्या होता है, एक लाइन प्रेजेंट होती है। कौन सी लाइन होती है, मेमोरी रिज बोलते हैं उसको, milk line बोलते हैं, या फिर उसको लाइन ऑफ स्कल्ट्स बोलते हैं। जो लाइन कहां से कहां तक एक्सटेंड करती है, एक्सिला से लेकर के नीचे ग्रोइन तक ही एक्सटेंड करती है। कहां से कहां तक, एक्सिला से लेकर के ग्रोइन तक। कहां से, एक्सिला से लेकर के ग्रोइन तक ये लाइन एक्सटेंड करती है। कौन सी लाइन, मेमोरी रिज बोलो, milk line बोलो, या फिर लाइन ऑफ स्कल्ट्स बोलो, एक ही बात है। क्या, क्या है ये, एक्टोडर्मल थिकनिंग है, ठीक है, एक्टोडर्मल थिकनिंग जिससे breast डेवलप करेगी। अब ये रिज एक्सिला से ग्रोइन तक ये रिज जो है जारी होती है। इंट्रायूट्राइन लाइफ की बात कर रहा हूं मैं। ये लाइन अपीयर कब होती है, fourth week of the intrauterine life में। कब होती है appear, fourth week of intrauterine life में ये वाली लाइन अपीयर होती है। लेकिन ह्यूमंस में होता क्या है कि ये वाली लाइन डिसअपियर कर जाती है। ये लाइन ह्यूमंस में डिसअपियर कर जाती है अपने ज्यादातर एक्सटेंट में, persisting only in the pectoral region. सिर्फ और सिर्फ ये पेक्टोरल रीजन में रह जाती है, बाकी पूरी जो लाइन थी पेक्टोरल रीजन को छोड़ के बाकी बची हुई लाइन जो थी वो डिसअपियर कर जाती है ह्यूमंस के अंदर। तो फिर से बोलता हूं कि एक लाइन होती है milk line, line of Schultz या मेमोरी रिज, जो एक्सिला से ग्रोइन तक एक्सटेंड करती है, और ये लाइन जो है ये डिसअपियर कर जाती है ह्यूमंस में, लगभग पूरी डिसअपियर कर जाती है, सिर्फ एक रीजन में रहती है। वो कौन सा रीजन है, पेक्टोरल रीजन, क्योंकि वहां पे ही breast की डेवलपमेंट होनी है। अब हमारा जो मेमोरी ग्लैंड है वो क्या है, एक्टोडर्मल है। एक्टोडर्मल थिकनिंग से बना तो एक्टोडर्मल होगा, लेकिन उसका जो स्ट्रोमा है, स्ट्रोमा क्या है, मेसोडर्मल। स्ट्रोमा इज मेसोडर्मल। बाकी बचा हुआ जो ग्लैंड है वो क्या है, एक्टोडर्मल। ग्लैंड एक्टोडर्मल है और ग्लैंड का जो स्ट्रोमा है वो मेसोडर्मल ओरिजिन का होता है, ठीक है। ये हमारा हो गया फर्स्ट पॉइंट कवर।
अब हमने क्या पढ़ा था कि एक जगह पे ये लाइन रही थी, कौन सी जगह पे, पेक्टोरल रीजन पे ये मैमरी रिज जो है ये डिसअपियर नहीं हुई थी। अब वहाँ पे क्या होगा, जो परसिस्टेंट पार्ट है मैमरी रिज का वो कन्वर्ट हो जाता है एक पिट में, क्या बोलते हैं उसको, मैमरी पिट। तो persistent part of mammary ridge जो है वो एक पिट में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको क्या बोलते हैं, मैमरी पिट। और इस पिट से बाकी बचा हुआ पार्ट जो है ग्लैंड का वो डेवलप होता है। कैसे, जो पिट है उससे, ये मान लो ये पिट है, इससे नीचे की तरफ क्या होते हैं, बहुत सारी प्रोजेक्शंस निकलती हैं। क्या होते हैं वो, सेकेंडरी बड्स। तो secondary buds grow down from the floor of the pit. Pit के फ्लोर से बहुत सारे सेकेंडरी बड्स नीचे की तरफ जाते हैं। कितने होते हैं total secondary buds, 15 to 20 secondary buds जाते हैं। अब ये बड्स जो हैं ये डिवाइड करते हैं और उसके बाद और ज्यादा डिवाइड करते हैं, मतलब divide and sub divide to form lobes. मतलब मैमरी पिट क्या था, milk line का बचा हुआ पार्ट था मैमरी पिट। मैमरी पिट से कुछ सेकेंडरी बड्स निकले, वो सेकेंडरी बड्स ने बहुत ज्यादा डिवीजन की और डिवीजन करके क्या बना दिया, लोब्स ऑफ द ग्लैंड। कितनी लोब्स होती है मैमरी ग्लैंड में, 15 टू 20। पिछली वीडियो में भी हमने बात की थी मैमरी ग्लैंड वाली वीडियो में कि 15 टू 20 हमारे पास लोब्स होती हैं। इसका मैं आपको डायग्राम दिखाता हूँ, एक सेकेंड। हाँ ये देखो, ये वाला डायग्राम पिछली वीडियो में भी देखा था breast में। ये होती हैं lobes of the mammary gland, ये लोब्स हैं। तो ये लोब्स किससे बनी है, मैमरी पिट से डेवलप होके बनी है। मैमरी पिट से सेकेंडरी बड्स डेवलप हुए, सेकेंडरी बड्स ने डिवाइड करके क्या बनाया, lobes of the mammary gland को बनाया है। उसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट पे, जो एंटायर सिस्टम है, मतलब पूरा जो ग्लैंड है वो पहले तो सॉलिड होता है, पहले तो सॉलिड होता है, लेकिन बाद में वो कैनलाइज हो जाता है। कौन सी कैनाल आती है, लैक्टिफेरस डक्ट्स आ जाएंगी ना बाद में, तो, तो पहले तो वो सॉलिड होती है breast, उसके बाद वो कैनलाइज होती है। बर्थ के टाइम पे या उसके बाद जो निप्पल जो है वो बाहर की तरफ आ जाता है at the site of original pit. जहां पे मैमरी पिट था वहां पे बाद में क्या आ जाता है, निप्पल आ जाता है। कैसे, शुरू, शुरू से समझो। मेमोरी रिज थी हमारे पास, मेमोरी रिज से क्या हुआ, मेमोरी पिट बचा था, उसका एक ही, एक ही पार्ट तो बचा था जिसको क्या बोला था हमने, मेमोरी पिट। मेमोरी पिट से कुछ बड्स निकले, सेकेंडरी बड्स, सेकेंडरी बड्स ने लोब्स ऑफ द ग्लैंड बना दिए। उसके अलावा जो मेमोरी पिट था ना जहां पे, वहां पे अब क्या आ जाता है, वहां पे निप्पल आ जाता है। बर्थ के बाद या बर्थ के टाइम पे निप्पल जो है वो इवर्टेड हो जाता है बाहर की तरफ, और कहाँ पे होता है वो, ओरिजिनल जो मेमोरी पिट था उसकी साइड पे हमें निप्पल देखने को मिलता है बर्थ के बाद। ठीक है, ये हो गया हमारा सेकंड पॉइंट। अब थर्ड पॉइंट की तरफ चले तो growth of the mammary gland कैसे होती है, growth of the mammary gland at puberty, puberty के टाइम पे कैसे होती है, एस्ट्रोजन्स के कारण। मैमरी ग्लैंड की ग्रोथ प्यूबर्टी के टाइम पे एस्ट्रोजन्स के कारण होती है। और जो एल्वियोलाई थे जहां पे मिल्क बनता है, development of the secretory alveoli is stimulated by, कौन स्टिमुलेट करता है development of alveoli, estrogen, progesterone और प्रोलैक्टिन, तीनों एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रोन और प्रोलैक्टिन तीनों मिलके क्या करते हैं, डेवलपमेंट करते हैं सिक्रीटरी एल्वियोलाई की। ठीक है, तो ये हमारे हो गए थर्ड पॉइंट। तो तीन पॉइंट में हमने डेवलपमेंट कवर कर दी। अब कुछ इसकी एनोमेलीज हैं, breast के जो डेवलपमेंट है उसमें कुछ एनोमेलीज आती है। कौन कौन सी, नंबर वन इज एमेस्टिया। एमेस्टिया नाम में ही ए है, मेस्टिया मतलब breast, तो ए मेस्टिया मतलब breast नहीं है, तो absence of the breast. Athelia, thelia मतलब निप्पल, ए मतलब नहीं है, तो एथीलिया मतलब निप्पल इज एब्सेंट। एमेस्टिया में breast नहीं होती, एथीलिया में निप्पल एब्सेंट होता है। डेवलपमेंट के टाइम पे एनोमली होती है, जिसके कारण बर्थ के टाइम पे या तो मान लो बर्थ के टाइम पे breast ही नहीं है तो एमेस्टिया बोलेंगे, निप्पल नहीं है तो एथीलिया बोलेंगे, और अगर ज्यादा breast है तो उसको क्या बोलेंगे, पॉलीमेस्टिया, सुपर न्यूमरी breast. और अगर निप्पल ज्यादा है तो उसे क्या बोलेंगे, पॉलीथीलिया। दो से ज्यादा निप्पल है तो पॉलीथीलिया, दो से ज्यादा breast है तो सुपर न्यूमरी breast बोलेंगे उसको। और गायनेकोमेस्टिया क्या है? गायनेकोमेस्टिया आपको सबको पता ही होगा कि जो डेवलपमेंट होती है breast की, वो मेल में अगर डेवलपमेंट होने लग जाए breast की तो उसे बोलते हैं gynaecomastia. Development of breast in male is known as gynaecomastia. किस किसके अंदर होती है ये? क्लाइनेफेल्टर सिंड्रोम के अंदर हमें देखने को मिलता है गायनेकोमेस्टिया। तो ये हो गई हमारी development of the breast. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना। अगली वीडियो में हम बात करेंगे breast की क्लिनिकल एनाटॉमी की। तब तक के लिए बाय।